Hello guys, this is Sanjeev Kumar for ComTech Solution channel में मैं आपका स्वागत करता हूं। आज मैं आपके सामने Tally Prime सॉफ्टवेयर में एक नया टॉपिक लेकर आया हूं और इस टॉपिक में मैं आज आपको सिखाऊंगा कि Purchasse Order, Receipt Note और Purchase Voucher की एंट्री किस प्रकार से की जाती है। तो चलिए देखते हैं कौन-कौन सी एंट्री है जो हम इस वाउचर में करेंगे। तो मेरे पास जो पहला क्वेश्चन है वो है ओपन योर कंपनी, यानी आप अपनी कंपनी को ऑन कर लीजिएगा और उसमें आपको purchase, sale order, tracking number and zero value allow entry को अलाउ करना है। जब तक आप ये अलाउ नहीं करेंगे तब तक आपकी एंट्री पास भी नहीं होगी, ठीक है। दूसरा क्वेश्चन है कंपनी प्लेस एन ऑर्डर, यानी कंपनी क्या कर रही है, ऑर्डर प्लेस कर रही है। ऑर्डर नंबर आपके सामने दिया O R D slash B I D slash zero one to B G Infotech private limited, ठीक है। डेटेड ऑन, ये डेट से कोई मतलब हमें नहीं रखना है, फॉर द गिवन पीरियड, ठीक है। अब इसमें प्रोडक्ट नेम है B G B S three point, B G P S three point, ठीक है, सिक्स, और ये क्वांटिटी दो पीस हमने ऑर्डर दिया है। उसके बाद लिखा है B G P M three point six, ये मैंने एक पीस ऑर्डर दिया है। यानी हमने क्या किया है, बीजी इन्फोटेक कंपनी को सामान परचेज करने के लिए ऑर्डर दिया है, ठीक है। तो इसकी जो एंट्री होगी हम Purchasse Order Voucher में करेंगे। फिर अगला क्वेश्चन है तीसरा number, company place and order, order number है O R D slash M S C slash zero one. अब यहाँ पे लिखा है टू माइक्रोसॉफ्ट कॉर्पोरेशन, यानी इस कंपनी को हमने ऑर्डर दिया है सामान खरीदने के लिए। तो प्रोडक्ट मेरे पास है माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस 2007 बी और इसकी क्वांटिटी तीन पीस है, Microsoft Office seven S quantity, Microsoft Office seven P two quantity और Microsoft Office seven H four quantity, ठीक है। तो ये सब हमने क्या किया, कंपनी को ऑर्डर दिया है सामान परचेज करने के लिए। अगला क्वेश्चन है चौथा number, company place an another order. Company ने क्या किया, फिर ऑर्डर दिया बीजी बी एस को इस ऑर्डर नंबर से सामान खरीदने के लिए। तो यहाँ पे B G P M three point six एक पीस और ऑर्डर दिया गया है, ठीक है। तो इसकी एंट्री हम कैसे करेंगे। उसके बाद आता है पांचवा number question, company receive invoice cum challan on two six nine from BG Infotech private limited and store in Golghar, ठीक है। कंपनी ने क्या किया है, जब सामान का ऑर्डर दिया था तो कंपनी ने उस सामान को रिसीव किया है और उसके साथ साथ उसका चालान और इनवॉइस भी रिसीव किया है, ठीक है। तो इसकी एंट्री हम कैसे करेंगे, तो यहाँ पे चालान नंबर दिया है और बिल नंबर दिया है, तो यानी हम यहाँ पे चालान भी बनाएंगे और बिल भी जनरेट करेंगे। तो अगेंस्ट बोथ ऑर्डर हम कैसे इसकी एंट्री पास करते हैं वो हम देखेंगे। फिर अगला क्वेश्चन है company receive invoice cum challan from Microsoft corporation against order, यानी अभी जैसे बीजी इन्फोटेक से ऑर्डर मैंने रिसीव किया वैसे हम माइक्रोसॉफ्ट कॉर्पोरेशन से भी ऑर्डर रिसीव करेंगे और सामान को स्टोर करेंगे गोलघर में। यहाँ पे हम चालान नंबर और बिल नंबर यहाँ पे डाल देंगे, ठीक है। तो ये मेरे पास सारे स्टॉक्स हैं, तो इसकी एंट्री हम कैसे करेंगे Tally Prime सॉफ्टवेयर में वो हम देखते हैं। तो वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो आप मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा, लाइक करिएगा वीडियो को और कमेंट करके बताइएगा कि ये वीडियो आपको कैसा लगा, और मेरे इंस्टाग्राम के चैनल को भी फॉलो कर लीजिएगा, ठीक है। तो चलिए मैं आपको लाइव प्रैक्टिकल करके दिखाता हूँ टैली पे इन सभी एंट्री को हम कैसे करते हैं। और हाँ, आपको अगर क्वेश्चन लिखना होगा तो आप बैक जाके स्क्रीनशॉट लेके आप क्वेश्चन को अपने टैली सॉफ्टवेयर में सॉल्व कर सकते हैं, जिससे आपको अच्छी नॉलेज हो जाएगी।
ठीक है, तो हम चलते हैं लाइव प्रैक्टिकल करने के लिए। हम आ गए हैं Tally Prime सॉफ्टवेयर में और अब क्या करते हैं कि वो सभी एंट्रीज आपको वन बाय वन करके बताते हैं कि हम Tally Prime सॉफ्टवेयर में कैसे करेंगे। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन था, हमें पहले तो इनेबल करना है सभी चीज़ों को, तो इनेबल कैसे करेंगे, तो हमें जाना होगा पहले तो यहाँ पे अल्टर में। अल्टर में जाने के बाद यहाँ पे हमारे पास एक ऑप्शन आता है वाउचर टाइप का, यहाँ जाएंगे। यहाँ जाने के बाद आप खुद देख लीजिए आपके पास वो सारे वाउचर्स पहले से ऑलरेडी बने बनाए हैं। तो आपको सबसे पहले जाना है Purchasse Order Voucher में और इस वाउचर में आपको इनेबल करना है अलाउ जीरो वैल्यू एंट्री, यानी आपको यहाँ पे दिख रहा होगा। ठीक है, इस ऑप्शन को आप अलाउ करेंगे। जब तक आप इस ऑप्शन को अलाउ नहीं करेंगे तो आप परचेज एंट्री को आप पास नहीं कर सकते बिना जीरो वैल्यू के। ठीक है, तो हम इसको सेव करा देते हैं। ठीक, ऐसे ही हम रिसीव नोट में चले जाते हैं और इसमें भी देख लेते हैं कुछ एक्टिवेट करना है या नहीं करना है। तो रिसीव नोट वाउचर में भी हम यहाँ पे आगे, इसमें कुछ करना नहीं है, बस इसको हम देख लेते हैं कि इसमें सारे ऑप्शन है। उसके बाद Purchase Voucher में हम चले जाते हैं और Purchase Voucher में देख लेते हैं। ठीक है, तो ये सभी ऑप्शन आपको वन बाय वन, हमें बस वही एक ऑप्शन यस कराना था तो हमने यस करा दिया। अब बैक आ जाते हैं और चले जाते हैं वाउचर में। वाउचर में जाने के बाद हमारे पास यहाँ पे देखिए Purchase Voucher शो कर रहा है, सेल वाउचर शो कर रहा है, ना रिसिप्ट नोट है, ना डिलीवरी नोट है, ना सेल ऑर्डर है, ना Purchasse Order है। ठीक है, तो आपको यहाँ पे जाना है F10 या अदर ऑप्शन में। ठीक है, अब आप यहाँ पे शो इनक्रेटिव इनएक्टिव पे क्लिक करिएगा तो आप जैसे ही आप देखेंगे सारे वाउचर आपके सामने दिखेंगे और सभी की शॉर्टकट की आपके सामने दिख रहा होगा। आपको अगर कोई भी वाउचर यहाँ पे जो हाईलाइट है वो एक्टिवेट है और जो ना अनहाईलाइट है यानी जो हल्का सा ट्रांसपेरेंट कलर में है वो आपका एक्टिवेट नहीं है, तो आपको एक्टिवेट करना पड़ेगा। तो जैसे अगर आपको कोई भी वाउचर एक्टिवेट करना है तो आप उस पर डबल क्लिक करिए तो आपसे वो पूछेगा यस या नो। ठीक है, तो आप उसको क्या करिएगा, यस करा दीजिएगा और जैसे आप यस कराएंगे तो वो वाउचर आपका क्या हो जाएगा, यहाँ पे इस कलर में शो हो जाएगा। जैसे मैं आपको एक कोई वाउचर एक्टिवेट करा के दिखाता हूँ। जैसे यहाँ पे देखिए, यहाँ पे एक डिलीवरी नोट वाउचर है, इस पे जैसे मैंने क्लिक किया देखिए पूछ रहा है एक्टिवेट ना हो, तो यस एक्टिवेट कर देंगे तो ये वाउचर यहाँ पे आपके सामने खुल जाएगा। अब आप Purchase Voucher में जब जाएंगे तो यहाँ पे F9 शॉर्टकट की है इसकी और यहाँ पे एक छोटा सा एरो बटन बना होगा राइट साइड में, इस पर क्लिक करेंगे तो आपको तीन वाउचर दिखाएगा। F9 से परचेज, अल्ट F9 से रिसिप्ट नोट और कंट्रोल F9 से Purchasse Order, आपका ये खुल जाएगा। तो हमें सबसे पहले एंट्री जो पास करनी है वो Purchasse Order में करनी है। तो यहाँ देखिए Purchasse Order Voucher आ गया। पहली एंट्री हम कर रहे हैं Purchasse Order Voucher में। तो यहाँ पे पूछ रहा पार्टी नेम, तो किस पार्टी को हमने ऑर्डर दिया था, हमने ऑर्डर दिया था बीजी इन्फोटेक को। अगर आपने नहीं बनाया होगा तो आप उसको बना लीजिएगा, उसका अंडर होगा सैंडी क्रेटर। ठीक, इस पे जो भी डिटेल आपके पास होगा आप भर सकते हैं।
अब यहाँ पे पूछता है ऑर्डर नंबर, तो ऑर्डर नंबर में यहाँ लिखा था O R D slash B I T slash zero one. उसके बाद यहाँ पे परचेज लेजर, हम किस लिए ऑर्डर कर रहे हैं, परचेज करने के लिए, तो हम यहाँ पे परचेज अकाउंट को सिलेक्ट कर लेंगे। उसके बाद यहाँ पे पूछ रहा है कॉस्ट सेंटर क्लास, तो इसमें हमें कुछ नहीं करना है। यहाँ पे पूछ रहा नेम ऑफ आइटम्स, तो हमारे पास जो स्टॉक था वो स्टॉक था B G P S three point six. यहाँ पे एंटर करेंगे और यहाँ पे गोडाउन सेलेक्ट कर लेंगे गोलघर, और यहाँ पे कितनी क्वांटिटी ऑर्डर दे रहे थे, एक और दो पीस, तो हम दो पीस लिख लेंगे। देखिए यहाँ पर रेट नहीं भरना है क्योंकि हम ऑर्डर दे रहे हैं बिना रेट के अकॉर्डिंग, ठीक है। दूसरा स्टॉक था मेरे पास बी जी पी एम, यहाँ भी गोलघर, यहाँ वन पीस, तो हमने इसको लिख दिया। अब इसकी हमको एंट्री को क्या करना है, सेव कराना, तो हम इसको एंटर करते हुए जाएंगे और इसको यहाँ से सेव करा देंगे। जैसे आप यहाँ से सेव कराएंगे तो आपको यहाँ पे एक्सेप्ट कर लेगा, और अगर एक्सेप्ट नहीं करता, बोलता नो वाउचर एंट्री, ठीक है, तो आपको क्या करना है, Purchasse Order Voucher में जाना है और वहाँ से उसको जीरो वैल्यू ऑप्शन को अलाउ कर देना है, तभी आपका ये वाउचर सेव होगा, नहीं तो नहीं होगा। क्यों? क्योंकि आपने यहाँ पे कोई वैल्यू की एंट्री नहीं करना है, इसलिए आपका ये एक्सेप्ट हो गया, ठीक है। अब दूसरा एंट्री है कंपनी प्लेस एंड ऑर्डर। अब ऑर्डर नंबर था O R D slash M S C slash zero one, तो हम क्या करेंगे, फिर Purchase Voucher में ही जाएंगे और यहाँ पे एक पार्टी नेम बनाएंगे माइक्रोसॉफ्ट कॉरपोरेशन। तो यहाँ पे बना नहीं है तो हम यहाँ पे अल्ट सी करेंगे और यहाँ पे लिखेंगे माइक्रोसॉफ्ट कॉरपोरेशन, ठीक है। अब कॉरपोरेशन में हम लिखने के बाद अंडर डालेंगे यहाँ पे सैंडी क्रेटर, क्योंकि हम इससे सामान खरीद रहे हैं ना कि बेच रहे हैं। और यहाँ पे आप यस करा दीजिएगा मेंटेन बिल बाय बिल, ठीक है। यस कराने के बाद आप इसको क्या करिएगा, सेव करा दीजिएगा। अब आपको यहाँ पे ऑर्डर नंबर डालना है तो O R D slash M S C slash zero one, M S C slash zero one. अब यहाँ पे फिर परचेज अकाउंट और यहाँ पे इंटर। अब अगला स्टॉक था माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस 2007 बी, तो यहाँ पे हम बी सेलेक्ट कर लेंगे। यहाँ पे गोलघर, क्वांटिटी था तीन पीस, तीन पीस ले लेंगे। फिर अगला था माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस एस, तो हम यहाँ पे माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस एस सेलेक्ट करेंगे और यहाँ पे गोलघर ले लेंगे। फिर यहाँ पे क्वांटिटी डालेंगे टू पीस। उसके बाद फिर यहाँ पे माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस था पी, तो यहाँ पे पी सेलेक्ट कर लेंगे और यहाँ पे गोलघर और यहाँ पे क्वांटिटी टू पीस, ठीक। और यहाँ पे फिर माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस एच, ये मैंने आपको पहले से स्टॉक आइटम जब क्रिएट कर रहे थे तब मैंने आपको बताया था कि स्टॉक कैसे क्रिएट किया था, तो सारे स्टॉक मेरे क्रिएट है क्योंकि मैंने उसमें आपको क्रिएट करना बताया था, इसलिए हम यहाँ पे ये सारे हमको स्टॉक मिल जा रहे हैं। तो ये करने के बाद हम इसको क्या करेंगे, सेव करा देंगे।
ठीक, अगला क्वेश्चन है मेरे पास यहाँ पे तीसरा चौथा क्वेश्चन है कंपनी प्लेस एन ऑर्डर। अब फिर से हमने बीजी इन्फोटेक को ऑर्डर दिया, तो हम यहाँ पे फिर बीजी इन्फोटेक सेलेक्ट कर लेंगे और यहाँ पे ऑर्डर नंबर लिखेंगे O R D slash B I T slash zero one. यहाँ पे परचेज अकाउंट। अब यहाँ पे ऑर्डर जो हम दे रहे हैं वो बी जी पी एम का है। ठीक, गोलघर सेलेक्ट कर लिया, वन पीस ऑर्डर दे दिया। अब इसको हमने क्या किया, सेव करा दिया। अब हमारे पास क्वेश्चन आता है कि कंपनी रिसीव इनवॉइस कम चलान, यानी कंपनी क्या कर रही है, चलान के साथ साथ इनवॉइस भी रिसीव कर रही है, तो इसकी एंट्री हम कैसे करेंगे। तो चलान की एंट्री होती है रिसीव नोट वाउचर में और बिल की एंट्री होती है परचेज वाउचर में। ठीक है, तो इसकी एंट्री हम कैसे करेंगे, तो यहाँ पे हमें जाना होगा परचेज वाउचर में और यहाँ पे सेलेक्ट करना होगा रिसीव नोट। यहाँ रिसीव नोट आ गया। अब यहाँ पे मुझे रेफरेंस नंबर पूछ रहा है, रेफरेंस नंबर यानी चलान नंबर या ट्रैकिंग नंबर, तो यहाँ लिखेंगे C H slash B I T slash zero one. आप पीछे जाके सारे क्वेश्चन में देख लीजिएगा, मैंने हाईलाइट करके दिखाया है, आप वहाँ से जाके उसको देख सकते हैं। यहाँ पे पार्टी नेम बीजी इन्फोटेक लेंगे और यहाँ से हम ऑर्डर नंबर सेलेक्ट कर लेंगे, क्योंकि ऑर्डर के अगेंस्ट ही हम क्या कर रहे हैं, इस एंट्री को पास कर रहे हैं। ठीक, एक चीज़ बैक करके मैं दिखा रहा हूँ, वाउचर में गया, पेज अप किया, यहाँ पे ऑर्डर नंबर मैंने सेम डाल दिया है इसलिए एक ही दिखा है, तो आपको यहाँ पे ऑर्डर नंबर टू डालना था, इसको सेव करा दे रहे हैं। अब यहाँ से हम फिर से रिसीव नोट वाउचर में जा रहे हैं और यहाँ पे हम C S slash B I T slash zero one, यहाँ पे बीजी इन्फोटेक, और यहाँ पे देखिए दो ऑर्डर दिखाया ना, मैंने दो ऑर्डर दिया था, दोनों ऑर्डर हम वन बाई वन सेलेक्ट कर लेंगे और सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे परचेज अकाउंट आ जाएगा। अब यहाँ पे देखिए सारे स्टॉक्स आपके दिखा रहे होंगे, स्टॉक और क्वांटिटी, आपको बस एंटर करते हुए रेट भरना है। तो रेट क्या है, पचहत्तर सौ रुपये पर पीस। ठीक, दूसरे का दाम है उन्नीस हज़ार रुपये एक पीस का दाम है, फिर अगला वाला उन्नीस हज़ार रुपये एक पीस का दाम है। तो आप यहाँ पे लिख के इस तरीके से आप इसको सेव करा के वाउचर क्रिएट कर सकते हैं। ये तो था आपका चलान। अब आपका है आपका बिल। अब बिल कैसे बनाते हैं, तो इसके लिए हम क्या करेंगे, purchase voucher पे क्लिक करेंगे तो यहाँ पे मेरा purchase voucher आ जाएगा। अब यहाँ पे हमें क्या करना है, यहाँ लिखना है P U R slash B I T slash zero one. अब यहाँ पे हमें क्या करना है, बीजी इन्फोटेक सेलेक्ट करना है। जैसे सेलेक्ट करेंगे तो हमारे पास चलान आ जाएगा, यानी किस चलान से हम उस परचेज को कर रहे हैं, तो हम यहाँ चलान सेलेक्ट करेंगे और कुछ नहीं करना है। यहाँ पे सारे के सारे डिटेल हमारे पास फिल होके आ जाएंगे। ये देखिए सारे के सारे स्टॉक क्वांटिटी सब आ गए। बस हमें इसको क्या करना है, एक्सेप्ट कराना है और इसको सेव कर देना है। यानी तिरपन हज़ार रुपये का जो मेरा बिल था वो जनरेट हो गया। अब इसको हम सेव करा देंगे।
इसी तरीके से अगला क्वेश्चन था, कंपनी रिसीव इनवॉइस कम चालान माइक्रोसॉफ्ट कॉरपोरेशन से। तो हमें फिर जाना है रिसिप्ट नोट वाउचर में और यहाँ से रिसिप्ट नोट ले लेना है और यहाँ लिखना है C C H slash M S C slash zero one और यहाँ से हम लेंगे माइक्रोसॉफ्ट कॉरपोरेशन और यहाँ से ऑर्डर नंबर सेलेक्ट कर लेंगे। बिना ऑर्डर नंबर आपका नहीं दिखाएगा, तो आपको ऑर्डर नंबर सेलेक्ट करना पड़ेगा ही। अब यहाँ पे सारा स्टॉक्स आपके पास आ गया। अब आपको क्या करना है, बस रेट भरना है। पहले वाले का जो अमाउंट है वो इकहत्तर सौ रुपये है एक पीस का दाम, तो टोटल हो गया इकतीस हज़ार तीन सौ। दूसरे वाले का दाम आठ हज़ार रुपये है, तो टोटल हो गया सोलह हज़ार। ठीक, इसका अमाउंट है नौ हज़ार दो सौ, तो यहाँ पे हो जाएगा अट्ठारह हज़ार चार सौ रुपये टोटल। ठीक, अगले वाले का जो बिल है वो है पच्चीस सौ रुपये एक पीस का, तो टोटल हो गया दस हज़ार। यानी हमारा जो बिल बना रिसिप्ट नोट में, यानी हमने जो स्टॉक रिसीव किया वो पैंसठ हज़ार सात सौ रुपये का। अब ये तो केवल था चलान यानी कच्चा बिल। अब इसको हम पक्के बिल में कैसे कन्वर्ट करते हैं, तो इसके लिए हम क्या करेंगे, परचेज वाउचर में जाएंगे। अब परचेज वाउचर में जाने के बाद यहाँ पे लिखना होगा P U R slash M S C slash zero one और यहाँ पे पार्टी नेम में लेना होगा माइक्रोसॉफ्ट कॉरपोरेशन और यहाँ पे उस चलान को सेलेक्ट करेंगे। और सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे हमारे पास सारे स्टॉक के अमाउंट और रेट सब फिल होके आ जाएंगे क्वांटिटी के साथ। बस इसको हमें क्या करना है, सेव कराना है और सेव कराने के बाद इसका प्रिंट आउट निकाल सकते हैं हम। ठीक है, तो इस तरीके से हम परचेज वाउचर की एंट्री पास करते हैं ऑर्डर के अगेंस्ट। तो दोस्तों कैसा लगा ये वीडियो? अगर आपको वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब और कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और इसका अगला वीडियो हम आपको और जल्दी ही लाएंगे और इसमें बताएंगे आपको सेल ऑर्डर, ठीक है, डिलीवरी नोट और सेल इस एंट्री किस प्रकार से Tally Prime सॉफ्टवेयर में की जाती है। धन्यवाद।